नई पडोसन प्यार और दोस्ती के बीच का जो रिष्टा होता है ना वैसा ही कुछ रिष्टा है शर्मा जी का अपनी पडोसन बबिता भाबी से अर शुनिया ना, कुछ पैसा दे कर जाईएगा मैं और पडोस की बबिता भाबी अच्छा आपिंग में जाएंगे नहीं, तुम तो ये क्रेडिट कार्ड ले जाओ, और हाँ, मैं आफिस जाते वक्त तुम दोनों को मॉल में भी छोड़ दूँगा आरे वाह, ये तो मज़ा ही आ गया, मैं अभी बबिता भाबी को तयार हो जाने को कहती हूँ शेर्माइन और बबिता में बात हो जाती है ये महगा वाला परफ्यूम लगा लेता हूँ, भाबी जी बगल में बैठेगी तो इंट्रेस सजाएंगी दोनों मिया बीवी घर से बाहर निकलते ही है कि शेर्माइन बगल वाली सीट में बैठती है अरे तुम पीछे जाओ ना अरे पीछे का है, अरे तुम ड्राइवर लगोगे ना, मैं और बबिता भाबी पीछे बैठ गए तो अरे ने ने वो तो आगे बैठेगी अर का बात है, कुछ जादा ही जज़बात नहीं उचल रहे हैं तुमारे मैं उतर रही हूँ, कैब से चली जाओंगी अरे मेरी प्यारी बलबल, वो मेरा आफिस का बैग देख रही हूँ ना हाँ तो, रोजी तो देखते हैं, आज का नया है अरे उस में ना अफिस का कैश रखा है अब ये बबीता भाबी का तो कोई भरुसा है नहीं, चोड तो लगती हैं, तभी तो अरे का, का तभी तो, और कैसे चोड लगती है वो तुमें, का चुरा लिया उसने तुमारा का बताऊं, मतलब कि अब पैसे गाइब हो गया तो, शर्मा शर्मी में कुछ बोल भी नहीं पाएंगे तुम बैग पकड़ कर पीछे बैट जाओ, वो आगे बैट जाएंगी होता भी ऐसा ही कुछ है, बबीता जी बैट जाती है शर्मा बाबु की बगल में अब जो कार स्पीड आफिस जाने के लिए 70 होती थी, वो 40 में आकर अटक जाती है और का बात है, आज तो आपकी कार चली नहीं रही है बबीता जी जूर से सांस लेते हुए कहती है ये कैसी प्यारी सी महक है अरे लगता है मेरा परफूम है, लेकिन मैंने तो लगाया नहीं अरे वो लगता है, गलती से मैंने अरे शर्मा जी, लेडिस परफ्यूम अब अब जी जी वो बजार आ गया अच्छा, आप लोगों का अगर टाइम लगेगा तो बता दे ना, मैं आ जाओंगा लेने और नहीं न, ठीक जाओ अब अफिस हाँ वैसे लेट हो रहे हो कबसे बाई बाई भापी जी, अच्छे से शापिंग करियेगा जी, बिलकर अगले दिन अरे सुनिया तो, शाम को जल्दी आ जाएगा वो बबीता भापी है ना अब कौन बबीता भापी, याद नहीं आ रहा अरे वही वाली, जिसके साथ आपने हमें मार्केट में छोड़ा था याद नहीं का अरे कौन वो पतली, लंबी, काले-काले बालों वाली हिरण जैसी आखो वाली, वही न, अरे याद नहीं आ रही अच्छे से वाजी वाज, अरे और कितना याद रखोगे उन लोगों के घर हमारा आज रात का खाना है टेम से आ जाना शर्मा और शर्माईन, पडूस की बबीता भापी के घर खाना खाने जाते हैं जहां बबीता का पती कहता है अरे आई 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 बापी जी, आपी का इंतजार हो रहा था देखे, आज सबजी मैंने खुद आपके लिए अपने हाथों से बनाई है अच्छा, तो कभी हमारे घर भी आईए खाने में मैं भी खिलाओंगा बबीता भापी को अपने हाथ का कोर्मा मसाला अगर आप दोनों की खुद की तारीफ हो गई हो तो थोड़ा बैठ कर बात कर लें अरे बबीता जी, आपकी शादी अरेंजड मैरिज लगती है तबी आप कहां इतनी सुन्दर और भाई सहाब अरे नहीं नहीं, हम लोगों की तो लव मैरिश थी मैंने तो 16 सूमवार रखी थे इनके लिए अरे हाँ, मैंने भी इन सशादी के लिए ना, 16 सूमवार रखे थे अच्छा, और व्रत करने के बाद ये मिले आपको बोले जा रहे हैं, कितनी प्यारी जोडी है शर्मा और शर्माईन जी की हाँ, वैसे और भी अच्छी हो सकती थी सब खाना खाकर अपने घर के लिए निकल ही रहे होते हैं की और हाँ, अब हम लोगों को एक दुसरे के घर जाने के लिए किसी बहानी के जरूरत नहीं होनी चाहिए, अरे भाई पड़ोसी हैं वो भी एक उम्रे के, क्यों मिस्स शर्माई अरे मुझा और खविता भावे को तो बोलने के भी जरूरत नहीं है, वो काहना हम लोग वैसे भी साथ ही रहते हैं कभी बहुत सुब मेरे घर में तो शाम को मैं उनके एक दिन शर्माई जी ओफिस से शाम को घर आने के बजाए, बभीता जी के घर मिठाय का डिबा लेकर पहुँच जाते हैं अरे भावी जी, कहां है आप? अरे भावी साहब, आप, मुझे लगी रहा था कि आप ही होंगे जी भावी जी, कनेक्शन नीसी को तो बोलते हैं वैसे ये लिजे मिठाय काईए, मेरा प्रमोशन हो गया जी आपने भावी जी, यानि अपने बीबी से शेर कर ली ये बाद और मिठाय दोनों अरे नई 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 भावी, जैसे ही मेरा प्रमोशन हुआ, मिठाय लेकर सीधे आपके घर आया हूँ लीजे लीजे, खा लीजे तबी पीछे से शर्माईन आकर खड़ी हो जाती है अब हाँ हाँ, चलो चलो, वो बावी जी तो बोल रही थी कि जी शर्माजी, इसलिए मैं बोल रही थी कि मुझे लगा आप ही होंगे क्योंकि आपकी वाइफ मेरे घर में थी, तो आपको तो आफिस सी सीधा यहीं ही आना था ना घर आकर शर्माईन शर्मापर बरस्ती है अरो देख रहे हैं हम, कुछ दिनों से आप बभी ताजी पर कुछ जादा ही महर्बान हो रहे हैं अरो वो तो तुम्हारी सहली है, तो मैं थोड़ा भाव दे देता हूँ वरना तो तुम जानती हो, मैं तुम्हारे बिना किसी को देखता तक नहीं हूँ हाँ हाँ, देख रहे हैं हम, कि तुम किसे देखते हो और किसे नहीं प्रमोशन हुआ, दिन में चार-चार बार फोन पर बात हुई, पर मुझे बताना जरूरी नहीं था, क्यों? शर्मा देखता है, कि दर्वाजे में बबीता खड़ी है, और सामने बीवी की तभी हाई, हाई रहाई, मेरे सीने में दर्दा, यह, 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 वो सीना पकड़ कर बैट जाते हैं अब एक तरब से बीवी शर्माजी को पकड़ती है और एक तरब से दबीता जी बेचारे शर्माजी इस बार तो बच गए लेकिन देखना बाकी है कि आखिर कब तक